हाई फ्रेंड्स वेलकम तू मैं चैनल है पेवोमनिया स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल है पेवोमनिया में आज जो है मैं आप लोगों के साथ एक प्रड़क्ट का यू रिव्यू करने जा रही हूँ और वो प्रड़क्ट है आप देख सकते हैं मेरे हाथ में दिसानों का एपल साइडर विनेगर विद गुड़नेस ओफ मदर विनेगर तो फ्रेंड्स इसका आज मैं आप लोगों के साथ रिव्यू करने जा रही हूँ रिव्यू की बात करें तो सबसे पहले बात करते हैं इसकी पैकेजिंग की आप देख रहे हैं कि प्लास्टिकी बॉटल में ह वाइट कलर का कैप है इसमें और ये बॉटल जो है टांस्परेंट है और बहुती मजबूत बनाई गई है ठीक है इसके लब हम बात करें तो इसके कलर की बात करते हैं इस विनेगर की इसका कलर आप देख रहे हैं कि हलका यलो सा है बिल्कुल जैसे एपल्स का कलर होता है ऐ जो है बिल्कुल प्यूर एपल से बनाया गया है हमालयास के एपल से बनाया गया है और इसमें किसी भी तरह के कोई भी कैमिकल या कलर का यूज नहीं किया गया है इसलिए इसका कलर जो है बिल्कुल नैचरल है और क्योंकि ये नैचरल है तो सिहत के लिए बहुत अच्छा ह किसी भी तरह का harm जो है इससे हमारी सिहत पर नहीं पहुंचने बाला ठीक है तो अब जो बात करते हैं हम इसके यूजर्स की इसका यूज जो है सबसे पहला जो यूज है अपल साइडर विनेगर का दिसानों के अपल साइडर विनेगर का वो है बेट लॉस मैंने जो इससे करना चाहिए तो वेट लॉस के लिए हम इसे कैसे यूज करते हैं क्या करना है कि दिसानों के एपल साइडर विनेगर की दो कैप यानि की 10 एमल आपको डेली मॉर्निंग में पानी में डाल कर पीना है और दूसरा जो है इसे लंच से आदा गंटा पहले पीना है वही दो ढखक है ठीक है अब आप ये कहेंगे कि मैंने दिसानों का ही एपल साइड इफ नेगर क्यों मंगाया है क्योंकि मैं जो है इस कंपनी के बहुत सारी प्रोड़क्ट यूज करती हूँ जैसे कि खाने में मैं इसका कनोला यूज करती हूँ अपने हेयर्स पर जो है वर्जन कोकनट यूज कर रही हूँ आप मेरे एयर्स देख सकते हैं उनकी क्वालिटी बहुत अच्छी है तो ये इसी की देन है तो मैं इस पर बहुत बिलीव करती हूँ इसके अलावा जो है इसके पास्ता ओट्स वगरा और पीनट बटर जो है बहुत सारी चीजे आती है जैसे जैसे मैं यूज करती जाओंगी वैसे वैसे मैं आप लोगों के साथ जो है इसका रिप्यू शेयर करती जाओंगी ठीक है इसलिए मैं निदिसानों को ही प्रिफरेंस दी है क्योंकि मैं बिलीव करती हूँ इस कंपनी पार ठीक है तो बात करते हैं इसके और यूजिस की जो इसका ने जो है आपको apple cider vinegar लेना है और आदा कटोरी ही पानी डालना है आपको इस पी दोनों को अच्छे से mix करना है और cotton के five से scalp पे और पूरे hairs पे लगाना है after shampoo और आदे घंटे तक उसे रखना है आदे गंटे पाद जो है उसे normal water से आप wash कर लीजी तो आपका जितना भी डेंटरफ है वो पूरी तरह से ख़दम हो जाएगा ठीक है तो यह तो रहे दो यूज इसके अलावा जो तीसरा यूज है apple cider vinegar का वो यह है कि आपके skin अगर oily है और उस पे pimples हो जाते हैं जैसे कि मेरी skin थोड़ी सी oily है और बहुत बार इस पर pim इंपल्स हो जाते हैं जैसे ही मौसम चेंज होता है तो उसके लिए आपको क्या करना है एक चमच जो है apple cider vinegar का लेना है और एक चमच जो है आपको गुलाब जल का लेना है ठीक है तो अब उसको क्या करना है अच्छे से मिलाना है और cotton से जो है आपको अपने face पर पूरी लग हम बात करें तो इसका जो next use है वो यह है कि बहुत अच्छे toner का भी कांग करता है आप इसे वही गुलाब जल में mix करके पूरे face पे लगाईए और बराबर की बात्रा में तो वो आपकी skin को tone करता है इसके अलाबर जो है आप wax करा के आते हैं तो इसकिन बहुत hard सी हो जाती है और बाल आप देखते हैं कि बाद में बहुत जादा मोटे मोटे हो और एकदम heart से आने लगते हैं तो उसके लिए क्या करना है कि जैसे आपने wax कराई है तो तुरन जो है उसके बाद घराने के बाद आप जो है दो चम्माच या तीन चम्माच जैसे आपकी जरत हुए आदा इसके बहुत स्मूध हो जाएगी और इसके साथ साथ जो है वो hardness नहीं आएगी एक softness आजाएगी इसकिन को tone करेगी black patches भी नहीं होगी ठीक है इसके अलावा हम बात करें अगर इसके uses की तो यह है कि nail पे लगाने के बाद जो है कई बार हमारे nails जो है थोड़ी से yellow हो जाते ह हैं थोड़ी से hard हो जाते हैं तो उसके लिए हमें क्या करना है कि हमारे nails की quality अच्छी रहे हमारे nails यरो नहीं हुए आप इन nails देख सकते हैं चोटे चोटे रखती हैं क्योंकि बच्चे मेरे चोटे हैं तो खाना मनाती हूँ तो चोटे nails है लिए इन quality बहुत अच्छी है और कि यह एकदम white है तो उसमें क्या करना है कि nails के लिए आपको आधा कटोरी जो है यह दिसानों का apple cider vinegar लेना है और आधा कटोरी उसमें पानी डालना है और उसको अच्छी से mix करना है और थोड़ी देर के लिए 5-7 मिनट के लिए आप nails को उसमें dip करके रखना है ठीक है तो उस में उससे जो है आपकी nails बहुत strong हो जाएंगी और white हो जाएंगी आप अगर manicure pedicure कर रहें तो उसमें भी आप दो ढखकन जो है यह दिसानों के apple cider vinegar की डालिए आपको एक अलगी effect नस आएगा अपनी nails में मजबूत ही आएगी यलोनेस दूर होगी यह nails बहुत white हो जाएंगी ठीक है तो इसके अलावा अगर हम बात करें इसके uses की तो इसका जो और जो अलग use है वो यह है कि आप mouth freshener की तरा भी इसे use कर सकते हैं उसके लिए क्या करना है वही लेना है आधा जो है apple cider vinegar और उतना ही भाग पानी दोनों को मिलाना है अच्छे से shake करना है और उसका आपको कुला कर लेना है मूं में भरके फिर कुला कर लेना है तो एक mouth freshener का भी काम करता है अपको यह daily मिलानी की ज़रत नहीं है टोनर है या hairs के लिए आप बना कर रख सकते हैं फ्रीज में 7 days तक जो है आप से रख सकते हैं और उसे आसानी से daily use कर सकते हैं 18 month की जो है इसकी life है और इसे जब भी use करें अच्छे से shake करके फिर use करें 495 रुपय का है यह इसे मैंने Amazon से मंगाया है Amazon से मंगाने पर इसमें शायद थोड़ा सा और भी छूट है 460 की आसपास जो है मैंने इसे मंगाया है Amazon से मुझे छूट मिला है वैसे आप चाहें तो आफ लाइन भी ले सकते है लेकिन Amazon से अगर आप लेना चाहते तो मैं description box में Amazon का link दे दूँगी उसमें आपको थोड़ा सा और ज़्यादा इसका benefit हो जाएगा तो बहुत ही useful product है दोस्तों आप इसे use करके देखिए daily life में बहुत काम आता है apple cider vinegar आप इसे use कीजिए और मुझे comment box में जरूर बताई कि share कीजिए और प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब करते चाहिएगा जरूर मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए thank you so much मेरी वीडियो देखने के लिए till then bye